अब ऐसा क्या घटित हो गया कि आदित्य एल वन सूरज पर नहीं जा रहा? सूरज पर नहीं जा रहा है भारत का आदित्य L1 मिशन, फिर इसरो का प्लान क्या है? सूरज पर नहीं तो फिर कहाँ? लॉन्च पैड पर सूर्ययान, पाक में घमासान, चंद्रयान तीन की झांकी, आदित्य एल वन बाकी। चंद्रयान तीन के बाद अब सूर्य की बारी। अंतरिक्ष में विश्व गुरु, काउंटडाउन शुरू। आदित्य की उड़ान, सदमे में पाकिस्तान। जी हाँ, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन सितंबर में आदित्य L one mission launch करने के लिए तैयार है, यानी कि कल दो तारीख को उसका काउंटडाउन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और कल दो तारीख को उसका प्रेक्षण किया जाएगा। यह उसका पहला अंतरिक्ष आधारित सोलर ऑब्जर्वेटरी अंतरिक्ष यान है। इस महत्वाकांक्षी परियोजना का मकसद सूरज के व्यवहार और अंतरिक्ष मौसम पर इसके असर के बारे में जानकारी हासिल करना है। हालाँकि ऐसा लगता है कि इसके डेस्टिनेशन को लेकर कंफ्यूजन की स्थिति है। सूरज के नाम पर रखा गया आदित्य एल वन वास्तव में सूर्य की यात्रा नहीं करेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि फिर वो जा कहाँ रहा है? सूरज पर जाने की बजाय आदित्य एल वन पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर दूर सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंज बिंदु वन यानी एल वन के चारों ओर एक प्रभा मंडल कक्षा में स्थित होगा। क्या है इसरो का प्लान? यह एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है जो आदित्य एल वन को ग्रहणों से बाधित हुए बिना लगातार सूरज का निरीक्षण करने में समर्थ बनाएगा। इससे वैज्ञानिकों को वास्तविक समय में सौर गतिविधियों और अंतरिक्ष मौसम पर उसके प्रभाव का अध्ययन करने में मदद मिलेगी। एल वन यानी कि लैग्रेंज वन बिंदु अंतरिक्ष में खास लोकेशन है। यहाँ सूर्य और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण छोटी वस्तुओं को उनके साथ चलने के लिए आवश्यक सेंट्रीपेटल फोर्स के बराबर होता है। यह संतुलन अंतरिक्ष यान को न्यूनतम ऊर्जा खर्च के साथ अपनी स्थिति बनाए रखने में मदद करता है। पृथ्वी सूर्य प्रणाली का एल वन पॉइंट सूर्य का निर्बाध दृश्य प्रदान करता है। अभी यहाँ सोलर और हेलियोस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी सेलोलाइट सैटेलाइट यानी एस ओ एच ओ तैनात है। एल वन पॉइंट पर कितने दिन में पहुंचेगा यान?
लॉन्च के बाद आदित्य L1 मिशन को L1 पॉइंट के चारों ओर प्रभा मंडल कक्षा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हेलो ऑर्बिट, तक पहुँचने में 100 से ज़्यादा अर्थ डे लगेंगे। 1500 किलोग्राम का सैटेलाइट विभिन्न उद्देश्यों के साथ सात साइंस पेलोड ले जाएगा। इसमें coronal heating, solar wind acceleration, coronal magno magnetometry, निकट यूवी सौर विकिरण की उत्पत्ति और निगरानी के अलावा फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और कोरोना का निरंतर अवलोकन शामिल है, लेकिन यह इन्हीं तक सीमित नहीं है। तो फिर क्या है मिशन का मकसद? देखो, मिशन का एक प्रमुख उद्देश्य सौर वायु और अंतरिक्ष मौसम के निर्माण और संरचना के पीछे के कारणों का अध्ययन करना है। यह इस बारे में भी जानकारी देगा कि कोरोनल मास इजेक्शन यानी सीएमई और सोलर फ्लेयर्स कैसे बनते हैं। यह अध्ययन सौर गतिशीलता के पीछे के रहस्यों और अंतर्ग्रहीय माध्यमों, माध्यम पर उनके प्रभाव को उजागर करने का दावा करता है। आदित्य L1 मिशन सूर्य और हमारे ग्रह पर इसके प्रभाव के बारे में हमारी समझ बढ़ाने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। अंतरिक्ष यान जो डेटा जुटाएगा, उससे अंतरिक्ष मौसम चालकों की समझ में इजाफा होगा। सूर्य की गतिशीलता और अंतरिक्ष मौसम के बारे में हमारी समझ में यह बड़ा बदलाव ला सकता है। कितना मुश्किल होगा भारत का यह मिशन, ये जानना भी जरूरी है। जानकारी के अनुसार आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान को सौर कोरोना यानी सूर्य की सबसे बाहरी परतों की दूरस्थ अवलोकन और एल वन यानी सूर्य पृथ्वी लैग्रेंज बिंदु पर सौर हवा के यथास्थिति अवलोकन के लिए बनाया गया है। और जैसा मैंने बताया कि ये पृथ्वी से करीब 15 लाख किलोमीटर दूर है। इस मिशन से फायदा क्या होगा? इसरो के मुताबिक सूर्य हमारे सबसे करीब मौजूद तारा है। यह तारों के अध्ययन में हमारी सबसे ज्यादा मदद कर सकता है। इससे मिली जानकारियाँ दूसरे तारों, हमारी आकाशगंगा और खगोल विज्ञान के कई रहस्य और नियम समझने में मदद करेगी। हमारी पृथ्वी से सूर्य करीब 15 करोड़ किलोमीटर दूर है, ये हम जानते हैं। आदित्य एल वन वैसे तो इस दूरी का महज एक प्रतिशत ही तय कर रहा है, लेकिन इतनी सी दूरी तय करके भी वह सूर्य के बारे में हमें ऐसी कई जानकारियाँ देगा जो पृथ्वी से पता करना संभव ही नहीं होता।
अब आदित्य वेल एल वन में किन उपकरणों का इस्तेमाल होगा? पहला आता है visible emission line coronagraph V E L C. भारतीय तारा भौतिकी संस्थान बंगलुरु ने इसे बनाया है। यह सूर्य के कोरोना और उत्सर्जन में बदलावों का अध्ययन करेगा। दूसरा है सूट, यानी solar ultra violet imaging telescope. खगोल विज्ञान व खगोल भौतिकी अंतर विश्वविद्यालय केंद्र पुणे ने इसे बनाया है। यह सूर्य के फोटोस्फीयर और क्रोमोस्फीयर की तस्वीरें लेगा। यह निकट पैराबैंगनी श्रेणी की तस्वीरें होंगी। यह रोशनी लगभग अदृश्य होती है। अगला है सोलेक्स और HEL one O S, solar low energy X-ray spectrometer SoLEXS और high energy L one orbiting X-ray spectrometer यानी एल वन ओ एस। बेंगलुरु स्थित you are Rao satellite centre ने बनाया है। इसका काम सूर्य एक्सरे का अध्ययन करना है। फिर आता है एस्पेक्स और पापा पीएपीए। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद ने आदित्य solar wind particle experiment यानी एस्पेक्स और अंतरिक्ष भौतिकी प्रयोगशाला विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में ने plasma analyser package for Aditya PAPA बनाया है। इनका काम सौर पवन का अध्ययन और ऊर्जा को वितर, के वितरण को समझना है। फिर आता है मैग, मैग्नेटोमीटर यानी मैग। इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स सिस्टम्स प्रयोगशाला बेंगलुरु ने बनाया है। यह एल वन कक्षा के आसपास अंतर्ग्रहीय चुंबकीय क्षेत्र को मापेगा। इसरो ने 2 दिसंबर 2023 यानी कल सुबह को सूर्य की ओर मिशन आदित्य एल वन भेजने का ऐलान किया है। इसे सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर श्री हरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा। इस मिशन से इसरो की काफी उम्मीदें हैं। माना जा रहा है कि आदित्य एल वन मिशन से सूर्य की गतिविधियों पर व्यापक जानकारी हासिल की जा सकेगी। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के निदेशक अन्नपूर्णी सुब्रमण्यम ने भी बताया कि आदित्य एल वन मिशन कब तक लैग्रेंज पॉइंट तक पहुंचेगा। न्यूज एजेंसी एनएनआई से बात करते हुए उन्होंने कहा, आदित्य एल वन मिशन 2 सितंबर को सुबह 11:50 पर लॉन्च किया जा रहा है। इसे P S L V C fifty seven launcher पर लॉन्च किया जाएगा। एल वन पॉइंट यानी 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है, इसलिए पॉइंट तक पहुंचने में लगभग 100 से 120 दिन लगेंगे।
इसरो प्रमुख एस सोमनाथ ने भी न्यूज़ एजेंसी एनएनआई से मिशन को लेकर कुछ जानकारियाँ साझा की हैं। उन्होंने कहा है कि आदित्य एल वन को लैग्रेंज पॉइंट वन की तरफ़ भेजा जाएगा। इसमें 120 दिन का समय लगेगा। बता दें, पृथ्वी से सूर्य की दूरी 15 करोड़ किलोमीटर है। इस बीच में ही लैग्रेंज पॉइंट वन पड़ता है। रास्ता क्या होगा? नासा कैलटेक के जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी वैज्ञानिक और आईआईटी इंदौर के guest professor doctor Yogeshwar Nath Mishra ने भी आदित्य एल वन को भेजे जाने के तरीके के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने कहा, आदित्य एल वन अंतरिक्ष यानी पृथ्वी की अंडाकार कक्षा में चक्कर लगाएगा, फिर धीरे धीरे अपनी स्थिति को बदलकर एल वन को और की ओर बढ़ेगा। इस दौरान अंतरिक्ष यान में लगे थ्रस्टर्स को समय समय पर चलाया जाएगा ताकि यान को वेग मिल सके और उसकी रफ्तार बढ़ जाए। क्योंकि ये पृथ्वी से काफ़ी दूर है तो इसे L1 पॉइंट तक पहुँचने में चार महीने तक का समय लग सकता है। इसे चंद्रयान तीन की तरह ही भेजा जाएगा, बस अंतरिक्ष का रूट अलग होगा और चाँद के मुकाबले में इसमें ज़्यादा समय लगेगा। भारत के पहले सोलर मिशन आदित्य एल वन का काउंटडाउन शुरू हो गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने शुक्रवार एक सितंबर को यह जानकारी दी है। इसके पहले इसरो वैज्ञानिकों की एक टीम आदित्य एल वन मिशन के मिनी मॉडल के साथ तिरुमाला श्री वेंकटेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना करने पहुँची। भारत का पहला सौर मिशन 2 सितंबर को सुबह 11:50 पर आंध्र प्रदेश के हरिकोटा स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। लॉन्च की तैयारियों के बारे में जानकारी देते हुए इसरो चीफ एस सोमनाथ ने गुरुवार को चेन्नई में बताया था, रॉकेट और सैटेलाइट तैयार है, हमने प्रेक्षण के लिए अभ्यास पूरा कर लिया है। वीडियो कैसा लगा please like share and comment करें। धन्यवाद।